चतरपुर में पुरानी रंजिश के चलते एक यूवक की गोली मारकर हत्या कर दी गई है ब्रतक के पिता को यूवक का शव उनके खेट में मिला उन्होंने तुरंट इसकी जानकारी पुलिस और परीजनों को दी जिसके बाद पुलिस अपनी टीम के साथ मौके पर पहुंची और मर्ग कायम कर शव को पोस्वाडम के लिए भेज दिया गया फिलाल मामले की जाच की जा रही है गड़ी मलारा के पिडपा गाउं में यूवक की गोली मारकर हत्या कर दी गई है ब्रतक के परीजनों का कहना है कि पुरानी रंजिश के चलते ही हत्या की गई है उन्होंने इस घटना की जानकारी तुरंत परीजनों को दी और फिर पुलिस को इस घटना की जानकारी दी गई घटना के बाद गड़ी मलहरा थाना पुलिस भारी पुलिस बलके साथ मौके पर पहुंचे और मामले की विवेचना प्रारंब कर दी है वही मरतक की पिता का आरोफ है कि उसके सामने ही उसके पुत्र की हत्या पांच लोगों ने की है आरोपियों ने पहले ही धमकी दी थी कि वा पुरानी रंजिश में खून का बदला खून से लेंगे अब घटना साथ ज़र भाई का मालो हमाय बच्चा हां बोली मार दई अब पुराणी रंजिश मालो आप उनको पहले मरो तो सोनने बल्दो चाहिश भी समझे मालो हमता ही अपने खेत पर है आ प्रेज़ चार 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 पर हमता ही खेत पर जा रहे थे बेचलेगा आदगंटा हम पहुंची होता ही पर सुझे चार-पांचे लोग मनलुव ना पके लिए दरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विश्लेश हम करते हैं सट्यका अनवेशा तखल नियूस आपके हक्त में आप देख रहे हैं दखल नियूस